नमस्कार दोस्तों, क्यू एन ए शुरू करने से पहले बाजार की कुछ बात करते हैं, लेकिन बाजार से पहले मुझे आप सबको thank you कहना है। सबसे पहली चीज कि आप अब वीडियोस को काफी प्यार कर रहे हो, आप कमेंट कर रहे हो, लाइक कर रहे हो, और मैं बोलूंगा प्लीज ये करते रहो, क्योंकि अगर आप कमेंट, लाइक और सब्सक्राइब करोगे चैनल को तो मोटिवेशन बढ़ती रहती है। इसी के साथ साथ जो कुछ टाइम से मेरी तबीयत खराब चल रही है उसके लिए आपने काफी सारे कंसर्न जताए और काफी सारे विशेस करी, तो उसके लिए भी मैं बोलूंगा कि thank you so much. और अब कहीं ना कहीं शायद आज थोड़ी सी चीजें सही होते हुए दिख रही हैं। वापस अपने टॉपिक के पास आते हैं कि क्या होने वाला है बाजार के अंदर। सबसे पहले आप समझो कि बाजार में गिरावट है और बाजार में ब्रॉडर लेवल पे गिरावट है, तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। लेकिन यहाँ पे एक थ्योरी है, मतलब एक सिर्फ और सिर्फ थ्योरी है, इसका कोई प्रूफ नहीं है मेरे पास, कि सपोज करो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस को और हमारे खुद के देशवासियों को, मतलब जो है you know बड़े लेवल के जो लोग हैं, उनको ऑलरेडी पता है कि भाई इस बार रिटेल इन्वेस्टर बहुत सारा पैसा कमा रहा है। अब जब रिटेल इन्वेस्टर बहुत सारा पैसा कमाता है तो लोगों की आंखों में चुभन होती है, और इसी वजह से देखोगे काफी टाइम से बाजार को गिराने की कोशिश की गई थी। हमारा बाजार काफी ज्यादा रेजिलिएंट था, काफी ज्यादा रेजिस्ट भी कर रहा था कि भाई हम गिरेंगे नहीं। जैसे आपको पता है कि भाई टैक्स स्लैब वाली बात हुई, फिर सेबी की बात हुई, उसके बाद गवर्नमेंट से रिलेटेड बात हुई, ये सब हो गया, लेकिन उसके बावजूद हमारा बाजार गिरा नहीं। तो फिर अब क्या बात आ रही है? अब आ रही है कि भाई लिक्विडिटी ही खत्म कर देते हैं बाजार से। सो कहीं ना कहीं ये भी एक मेन इश्यू हो सकता है कि अब जो एफ आई आई है, मतलब जो बड़े लोग हैं, वो कह रहे हैं कि भाई हमें इंडिया के अंदर पता तो है कि ग्रोथ आएगी, लेकिन हमें ये पता है कि शॉर्ट टर्म ग्रोथ नहीं है, तो यहाँ से पैसा निकालते हैं ताकि जो इंडियन बाजार है वो गिरे और वापस से हम नीचे के बाजार पे आकर के खरीद लें। क्यों? क्योंकि उन्हें ये चीज पता है जो एक रिटेल इन्वेस्टर होता है वो टूट जाता है बहुत ज्यादा जल्दी। इसी वजह से अगर आप देखोगे सबको पता है mutual fund में पैसे बनते हैं, सबको पता है stock market में पैसे बनते हैं, उसके बावजूद ज्यादातर लोग इसके अंदर इन्वेस्टेड नहीं होते, ज्यादातर लोग यहाँ से लॉस बुक करके निकलते हैं। इवन जहां पे mutual fund की बात करोगे आप, सो mutual fund में लॉस बुक करना ऑलमोस्ट आप कह रहे हो कि आप एक बहुत बड़ी बेवकूफी करोगे, क्योंकि mutual fund में लॉस होने के chances almost next to zero होते हैं, क्योंकि वहां पे बहुत सारी कंपनीज होती हैं, आपका पैसा जीरो होने के चांसेस कम है। लेकिन जो शॉर्ट टर्म सेंटिमेंट होते हैं वो हमारे माइंड के लेवल पे काफी ज्यादा काम करते हैं। सो stock market के अंदर ये जो मेंटल प्रेशर है ये आप अगर मैनेज कर पाते हो तो आप पैसा बना लोगे। और मुझे लगता है कि भाई प्लान हो अमेरिका का ना हो, चाइना का प्लान हो या फिर ना हो, बट मुझे लगता है हाई वैल्यूएशन के साथ साथ जो रिजल्ट ने सपोर्ट नहीं करा इस वजह से सेलिंग आई है। लेकिन जैसे ही ये जो क्वांटिटेटिव ईजिंग की बात हो रही है, यहाँ पे इंटरेस्ट रेट कट होने की बात हो रही है चाइना में, वहीं पे जो यूएस है वहां के इलेक्शन खत्म हो रहे हैं दिसंबर में, अब जो आरबीआई है वो भी कह रहे हैं कि भाई रेट कट करेंगे। तो मुझे लगता है नेक्स्ट एक से दो महीने के अंदर चीजें सही होते हुए दिखेंगी। अक्टूबर थोड़ा स्ट्रगल वाला टाइम होने वाला है। आप मेरी लास्ट I think दस बीस वीडियो देखो जब बाजार तक क्रैश भी नहीं कर रहा था, मैं आपको तब से बोल रहा हूँ कि अक्टूबर थोड़ा सा आ, दिक्कत कर सकता है हमें, because festive season है, लोग ज्यादा इन्वेस्ट करते नहीं है। इसी के साथ साथ एफ आई की सेलिंग है और बहुत सारे इवेंट एक साथ पड़ रहे हैं। सो मुझे लगता है दिसंबर तक चीजें सॉर्ट आउट हो पाएंगी। तो अगर आपके पास SIP का अमाउंट है, SIP करते रहो, रोकना बिल्कुल भी मत, मतलब रोकने की तो जरूरत ही नहीं है। चाहे आप small cap, mid cap, large cap कहीं पे भी कर रहे हो, बट बोलूंगा सतर्क होकर ही करो, अच्छे stocks में अच्छे म्यूचुअल फंड में करोगे आपका पैसा बन जाएगा। बाजार को गिराने की कोशिश की गई है, बाजार को वैल्यूएशन के पास लाने की कोशिश करी जिसमें ये लोग सक्सेसफुल हुए हैं, लेकिन as a intelligent retail investor हम भी इसका फायदा उठाएंगे और हम भी इसमें इन्वेस्ट करेंगे। अब चलते हैं क्यूएनए की साइड। सुभाष ठाकुर जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं कि सर क्या Nippon India small cap mutual fund को बेच करके निकल जाना चाहिए? सो, सुभाष जी सबसे पहले आप ये समझो कि small cap mutual fund volatile होते हैं बाय नेचर, क्योंकि जो कंपनीज होती हैं स्मॉल कैप की वो बहुत ज्यादा वॉलेटाइल, वो काफी ज्यादा वॉलेटाइल होती है, वो छोटे-छोटे सेंटिमेंट से बहुत ज्यादा बढ़ती है, बहुत ज्यादा गिर जाती है। सो, अगर आप ये सोचो कि भाई मेरा म्यूचुअल फंड गिर रहा है निप्पॉन इंडिया का, सो मैं बेच दूं तो क्या, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होता। आप ये समझो सब आप कोई भी स्मॉल कैप का म्यूचुअल फंड लोगे वो गिरता हुआ ही आपको दिखेगा, because mutual fund में ओवरऑल आप मान लो मार्केट गिरेगी तो म्यूचुअल फंड भी गिरेंगे, पॉजिटिव होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, और पॉजिटिव हो भी जाएंगे तो अगर point one percent, point two percent positive हो पाएगा। इसी के साथ साथ मैंने एक छोटी सी एनालिसिस करी है, शायद मैं कल की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा कि अब साइड तो काफी सारे म्यूचुअल फंड अच्छा बना पाते हैं, बट डाउन साइड के अंदर वो म्यूचुअल फंड मर जाते हैं। स्मॉल कैप के ऊपर मैंने एक थोड़ी सी ज्यादा एनालिसिस करी कि डाउन साइड प्रोटेक्शन किसका अच्छा आ रहा है, तो वहां पे जो विनर था नंबर वन पे वो आया था टाटा, सेकंड पे आया था Nippon India small cap, third पे आया था क्वांट म्यूचुअल फंड। कि बढ़ते हुए तो भाई इन सब ने पैसा बहुत बनाया था, लेकिन गिरते हुए टाटा सबसे कम गिरा, टाटा स्मॉल कैप, उसके बाद निप्पॉन इंडिया कम गिरा है, उसके बाद गिरा है क्वांट, उसके बाद आता है बंधन, because बंधन और जो क्वांट है वो ऑलमोस्ट सिमिलर गिरे हैं बेंचमार्क के अगेंस्ट, जितना बेंचमार्क गिरा उतने ही गिरे हैं। सो मोटे मोटे तौर पे स्मॉल कैप में पैसा डालना है तो एक डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो में पैसा डालो, जैसे निप्पॉन हो गया, टाटा हो गया, टाटा के बारे में भी काफी बात करी है हमने, इसमें डाल सकते हो, बंधन में डाल सकते हो, एक अच्छा म्यूचुअल फंड दिख रहा है। लेकिन यहाँ पे काफी सारे स्मॉल कैप ऐसे भी होंगे जहां पे आपकी आंख खुल गई होगी, क्योंकि बाजार जब गिरा तो कुछ ऐसे स्मॉल कैप थे जो ज्यादा गिरे हैं बाजार से। लोग कहते हैं क्वांट ज्यादा गिरा है, बट भाई मैंने डे टू डे लेवल पे भी एनालिसिस करी है, मंथ टू मंथ और ईयर ऑन ईयर लेवल पे भी एनालिसिस करी है। क्वांट बहुत रेयर ऑफ रेयरेस्ट केसेस के अंदर बेंचमार्क से ज्यादा गिरा है। अब बेंचमार्क से ज्यादा गिरने की बात हो रही है, जरूरी नहीं है, हो सकता है बंधन किसी दिन एक परसेंट गिरा हो, क्वांट हो सकता है दो परसेंट गिरा हो। सो ये होना लाजमी है, पॉसिबल है, बट बेंचमार्क के अगेंस्ट कम गिरा है। सो जो आपका क्वेश्चन था कि भाई क्या Nippon India small cap mutual fund बेच देना चाहिए, I don't think so भाई, बेचना चाहिए, क्योंकि अच्छा म्यूचुअल फंड है, आप रख सकते हो इसको लंबे समय तक के लिए। शॉर्ट टर्म ट्रेजेक्टरी आपकी कि आपको गिरावट से डर लग रहा है या आपको लगता है कि मुझे पैसों की जरूरत है, डेफिनेटली बेच के निकल सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ऑल टाइम हाई पे ना कोई बेच पाया है, ना ऑल टाइम बॉटम पे कोई खरीद पाया है। सर हुसैन जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं सर मोतीलाल ओसवाल का जो माइक्रो कैप फंड है उसको बेच दूं क्या, क्योंकि बड़ा परेशान हो गया हूं मैं इस फंड से, काफी ज्यादा गिर रहा है। तो सर इसको सुन करके मुझे एक बहुत अच्छी स्टोरी याद आई कि जब भी आप दूध खरीदने जाओगे तो दूध आपको मिलेगा पच्चीस छब्बीस रुपए का आधा लीटर के आसपास, ठीक है। जब वो दूध फट जाता है, ठीक है, जब उससे दही बनाते हो आप, तो जब दही बनती है वो उससे ज्यादा एक्सपेंसिव होती है अगर आप आधे किलो की बनाओगे, और उसके बाद जब वो फट करके पनीर बन जाता है तो वो उससे भी ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है। तो जो मिस्टेक्स होती हैं वो मिस्टेक्स आपको हमेशा ग्रो करने में हेल्प करती है, आपको रेजिस्ट बनाती है, आपको आपके अंदर रेजिलिएंट पैदा करती है, आपको बताती है कि आप एक ठोस इंसान बनो। सो ये जो गिरावट हुई है, चाहे मोतीलाल ओसवाल माइक्रो कैप हो गया, स्मॉल कैप हो गया, ये इसी तरीके से कि भाई हो सकता है आप जब मार्केट में आए हो तो आप एक दूध की तरह आए हो, आपको मार्केट का इतना नहीं पता। मार्केट में जब एक झटका दिया तो आप कन्वर्ट हो जाओगे दही के अंदर, फिर मार्केट की चपेट खा कर कर चपेट खा खा करके आप पनीर बनोगे और पनीर बनोगे तो बहुत महंगे बिकोगे। सो भाई ये बाजार जो गिर रहा है, ये बाजार आपको पनीर बनाने की कोशिश कर रहा है। इसका मतलब ये है कि आपको तैयार कर रहा है कि जब आप करोड़पति बनोगे तो आप स्टोरी बता पाओगे कि एक समय तो ऐसा था जब बाजार गिरा था और मैं टिका रहा और मैंने पैसे बनाए हैं। सो माइक्रो कैप है या स्मॉल कैप हो, अगर आपका पॉइंट ऑफ व्यू पांच छह सात साल का है तो भाई टिको, अदरवाइज निकल जाओ। माइक्रो कैप में गिरावट आनी शुरू हो गई तो भाई ये स्मॉल कैप से भी ज्यादा लंबा फंसाएगी आपको। सो ये सोच कर क्या हो, ये तो दस बारह पंद्रह परसेंट का करेक्शन है, किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे हो सकता है। बाजार अभी भी काइंड है, मैं बार बार यही बोलूंगा, बाजार अभी भी काइंड है क्योंकि ये क्रैश नहीं है, ये सेल ऑफ नहीं आ रहा, ह्यूज सेल ऑफ नहीं है, ये करेक्शन है। किसी दिन पॉइंट फाइव गिर गया, किसी दिन वन परसेंट गिर गया। करेक्शन मतलब एक दिन में दस परसेंट गिर जाना, उसको करेक्शन में, उसको, उसको क्रैश में काउंट करते हैं। ये करेक्शन है। सो बाजार काइंड है, कोई गलतियां हुई हैं, स्मॉल कैप के लायक नहीं हो आप, आपको डर लगता है, माइक्रो कैप के लायक नहीं हो आप, डर लगता है तो निकल जाओ बेच करके, कोई जरूरत नहीं है बैठने की, किसी को प्रूव करने की जरूरत नहीं है, हर किसी का रिस्क एपेटाइट अलग होता है भाई। अभिषेक चौबे जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं सर दस लाख लमसम इन्वेस्ट करना है, किस म्यूचुअल फंड में करूं? सर आ, अगर मैं अपना बताऊं, थोड़ा बायसनेस होगी मेरी साइड से, मैं तो बोलूंगा भाई बैंकिंग एंड फाइनेंस सर्विसेज में करना ज्यादा सेंस बनाएगा, क्योंकि ये बहुत अंडर वैल्यूड है, चीप वैल्यूएशन के आसपास मिल रहा है। कोई भी म्यूचुअल फंड ले सकते हो, क्वांट का ले सकते हो, बीएफएसआई, सुंदरम का ले सकते हो। ये गिरे हुए हैं, मुझे पता है गिरे हुए हैं। अभी मैंने बोला तो लोग बोलेंगे ये तो चल ही नहीं रहे, मार्केट गिरी हुई है। तो सेक्टोरल फंड्स थोड़े से ज्यादा गिरते हैं, वॉलेटाइल ज्यादा होते हैं। सो, अगर आप एक्चुअली में मैक्सिमम पैसा बनाना चाहते हो, इंडिया की ग्रोथ पे भरोसा है, सो बैंकिंग को चलना पड़ेगा। इंडिया सिर्फ और सिर्फ तभी ग्रो कर पाएगी। हो सकता है अभी ना चले, हो सकता है छह महीने बाद चले, लेकिन चलेंगे बैंकिंग जरूर, चलेंगे एनबीएफसी जरूर। तो ये सेगमेंट है जहां पे पैसा मैक्सिमम बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं सर। सो अगर आप दस लाख इन्वेस्ट करना चाहते हो तो पांच इसमें कर सकते हो, पांच मिड कैप या स्मॉल कैप के एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो में कर सकते हो। बट अगर आप बीएफएसआई वाले सेगमेंट में करना चाहते हो तो मैं बोलूंगा एटलीस्ट एक से डेढ़ साल का टाइम रखना, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना। उससे कम के टाइम में तो बाजार कहाँ जाएगा किसी को नहीं पता सर। बंटी जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं खून से भी ज्यादा लाल होने लगा है पोर्टफोलियो। ये सुन करके तो डर हो <laughs> लग गया मुझे। और इवन ये मरून कलर की शर्ट मैंने आज पहनी हुई है। सो बात तो सही है, बात तो सही है। इवन यार देखो, शेयर बाजार में ना यही एक अच्छी चीज है, एक बुरी चीज है। आपको ये लगेगा कि यार पैसा बन गया, बहुत ज्यादा, बहुत पैसा बन रहा है, आप डालोगे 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 और बाजार गिरेगा, आपका सारा प्रॉफिट ले जाएगा।
बट बाजार जब दोबारा से चलेगा तो आपको उससे ज्यादा डबल प्रॉफिट दे करके जाएगा। और बाजार के यही साइकिल है, जो ये दर्द बर्दाश्त कर सकता है पैसा वही बना पाएगा, जो ये दर्द बर्दाश्त नहीं कर सकता, because ये एक नोशनल लॉस है, ये एक रियल लॉस नहीं है। यहाँ पे आपने कुछ बेच ही नहीं दिया, जब तक आपने बेचा नहीं आपका लॉस नहीं, जब तक आपने बेचा नहीं आपका प्रॉफिट नहीं। नंबर्स हैं, बढ़ते कम रहते, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं लग रहा है, डर लग रहा है तो छोड़ दो, एक आधी हफ्ते तक पोर्टफोलियो मत देखो, कोई दिक्कत नहीं है, धरती इधर से उधर नहीं पलट जाएगी। और यार रेड है पोर्टफोलियो, सब गई रेड है भाई, तो उसमें कोई कुछ नहीं कर सकता, सब गई है तो उसमें कोई बड़ी बात है नहीं, चलता रहता है, ये stock market का गेम है सर। एपीके का कमेंट है, ये कह रहे हैं भाई Suzlon energy, Tata Motors, IRFC के स्टॉक पर वीडियो बना दो प्लीज, बहुत नुकसान हो रहा है, प्लीज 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 भाई। सो मेरे भाई मैं आपको क्या बताऊं, देखो सुजलॉन के बारे में जो भी मेरे चैनल के पुराने व्यूअर्स उन्हें पता है, मैंने बोला कि भाई सुजलॉन चलेगा चलेगा, जिस दिन घुसेगा भाई वो घुसा देगा, ठीक है, वही आप देख रहे हो उस समय पे, क्योंकि सुजलॉन में कोई फंडामेंटल्स थे ही नहीं जिस लेवल पे भगा था। जब मार्केट बुल रन में होती है तो ऐसे स्टॉक पागलों की तरह भागते हैं, लेकिन जब मार्केट गिरती है तो ऐसे स्टॉक फंस जाते हैं। टाटा मोटर के बाद दिक्कत क्या हुई है कि टाटा मोटर का भी डी मर्जर हो रहा है, तो इस वजह से सेंटिमेंट थोड़ा से खराब है। सो डी मर्जर होने के होने के बाद ये स्टॉक वापस चलेगा, बट इस स्टॉक के अंदर भी इन्वेस्ट करने को मैंने मना किया था। क्यों मना किया था? क्योंकि ऑल टाइम हाई के आसपास है और डी मर्जर के बाद ये डेफिनेटली चल सकता है, लेकिन जब तक डी मर्जर नहीं होता या मर्जर नहीं होता तब तक स्टॉक्स में इशू दिखते हैं। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक को देखो, ताबड़तोड़ तरीके से चल रहा था, लेकिन जैसे ही मर्जर वर्जर की दिक्कत हुई वैसे ही गिरना शुरू हो गया। उसके बाद एक दो क्वार्टर लगते हैं। सो, अभी अगर आप होल्ड करना चाहो तो होल्ड कर सकते हो, टाटा मोटर्स अच्छा स्टॉक है, बट डी मर्जर के बाद ही चलेगा, उससे पहले तो ये फंसाएगा आपको। रही बात इसके अलावा आईआरएफसी, तो यार ये तो स्टॉक की मुझे नहीं समझ आता कि क्यों ही लेना है आपको ऐसे स्टॉक। सो इसके ऊपर डिटेल एनालिसिस अगर आपको चाहिए तो आप बता सकते हो, बट इनमें कुछ ऐसा है नहीं मतलब क्या कि यहाँ पे आपको इन्वेस्ट करके कुछ बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी मिल जाए, एक्सेप्ट टाटा मोटर्स। दिलीप सिंह जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं एफआईआई लोएस्ट पॉइंट पे एंट्री कर लेंगे, फिर डीआईआई और रिटेलर बाहर जाएंगे या महंगा बाय करेंगे। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा इसलिए नहीं होता क्योंकि अभी जो सेलिंग जा रही है एफआई की साइड से वो डीआईआई होल्ड कर रहे हैं, और जब एफआईआई वापस आएंगे तो डीआईआई सेल करेंगे। लेकिन आप ये मानो कि जब एफआईआई वापस आएगा तो हायर प्राइस के ऊपर आएगा, तो इसी वजह से इसके चांसेस कम है। लेकिन हाँ, मार्केट को बचाने की कोशिश डीआईआई कर रहे हैं। ये हो सकता है कि एक तरीके की स्ट्रेटेजी हो, जैसा मैंने starting of the video discuss करा, बट रिटेल इन्वेस्टर को टिके रहना पड़ेगा तभी मार्केट टिकेगी। अगर रिटेल इन्वेस्टर नहीं टिका रहा तो मार्केट गिर जाएगी। ये जो भी प्लान होते हैं बाहर के लोगों की कि भाई इंडिया का पैसा सकिन करो, लिक्विडिटी सकिन करो, बहुत ज्यादा उछल कूद रहे हैं इंडिया वाले, इंडिया के नॉर्मल लोग पैसा कमा रहे हैं, इनको मतलब तमीज में लेकर के आओ, तो इस वजह से हो सकती है थोड़ी बहुत चीजें। ये मतलब ऐसा प्रूवन तो कुछ ही नहीं है, ये तो बस कहानी है, जो कहानी वाली बात ही है चल रही है। लेकिन मुझे लगता है आप सही कह रहे हो, एफआईआई वापस आएंगे शेयर बाजार में, एफआईआई खरीदेंगे तो टिके रहना है, बेचना बिल्कुल भी नहीं है। वीडियो पसंद आई है, कुछ नया सीखने को मिला तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.